सब्सक्राइब कीजिए Government Jobs Academy channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं आपका एजुकेटर दिनेश गोयल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से Government Jobs Academy पर। ये मेरा लेक्चर नंबर उनतीस होगा आपके लिए और आज ये इस चैप्टर में इस लेक्चर में नया चैप्टर डिस्कस करने जा रहा हूँ आपके साथ, जो रहेगा SUBJECT VERB AGREEMENT. ठीक, SUBJECT VERB AGREEMENT का ये पहला लेक्चर है, इसलिए लिखा हुआ है यहाँ पे subject verb agreement lecture number first. और टोटल लेक्चर मैं आपको ट्वेंटी नाइन दे चुका हूँ, ये ट्वेंटी नाइन्थ लेक्चर है हमारे पास। इससे पहले अट्ठाईस लेक्चर आपके पास आ चुके हैं। आप I hope कि आप लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, लेक्चर्स पढ़ रहे हैं और जो भी डाउट्स वगैरह होंगे पूरी तरीके से हम आपको हेल्प करेंगे उन्हें सॉर्ट आउट करने के लिए। इसलिए क्रैश कोर्स आपको दिया जा रहा है free of cost. Subject verb agreement नाम का ऐसा कोई चैप्टर नहीं होता बेटा। जब आप पार्ट ऑफ स्पीच पढ़ते हैं या english grammar पढ़ते हैं तो SUBJECT VERB AGREEMENT नाम का कोई चैप्टर नहीं होता। जिन बुक्स में SUBJECT VERB AGREEMENT नाम का चैप्टर दिया होता है वो एक्चुअल में स्टैंडर्ड बुक्स नहीं होती हैं, वो सैम्पल पेपर वगैरह होते हैं जो आपको बाहर से मिलते हैं। किसी भी स्टैंडर्ड बुक में कभी भी पढ़ोगे तो उसके इंडेक्स में कभी भी SUBJECT VERB AGREEMENT नहीं मिलेगा। नाउन मिलेगा, एडजेक्टिव मिलेगा, प्रोनाउन मिलेगा, टेंस मिलेगा, वर्ब मिलेगा, नॉन फाइनाइट वर्ब मिलेगा, बट SUBJECT VERB AGREEMENT नहीं मिलता। SUBJECT VERB AGREEMENT मैंने जैसा आपकी पहली लेक्चर में बताया था, पहली वीडियो में बताया था कि सब्जेक्ट और वर्ब है, इन दोनों के बीच में दो दो अग्रीमेंट होते हैं, एक प्रेजेंस का और एक नंबर्स का, उसे SUBJECT VERB AGREEMENT कहते हैं। प्रेजेंस डेफिनेशन क्लियर करता है कि सब्जेक्ट की डेफिनेशन क्या है, कि सब्जेक्ट वो होगा जिसके लिए वर्ब यूज होगी, है ना, फिर चाहे वो एक्शन करता है या नहीं करता हो। और नंबर्स का मतलब क्या होगा, सब्जेक्ट अगर नंबर में सिंगुलर है तो वर्ब भी नंबर में क्या होगी, सिंगुलर होगी। सब्जेक्ट अगर नंबर्स में प्लूरल है तो वर्ब भी नंबर्स में क्या होगी, प्लूरल होगी। जैसा सब्जेक्ट है वैसा वर्ब होगा, वो SUBJECT VERB AGREEMENT, सब्जेक्ट और वर्ब का नंबर्स का एग्रीमेंट हो गया। ठीक, बेसिकली बच्चों होता क्या है, SUBJECT VERB AGREEMENT में हम इन चार पार्ट्स को पढ़ते हैं। ठीक, इन चार पार्ट्स को पढ़ते हैं जिसको जिसको मिला के वो सब्जेक्ट को कॉम्प्लेक्स कर देता है, जिसको मिला के वो सब्जेक्ट को कॉम्प्लेक्स कर देता है। इन चार पार्ट्स को पढ़ते हैं हम। डिटर्मिनर्स के एप्लीकेशन पढ़ लेते हैं, कंजंक्शंस के एप्लीकेशन पढ़ते हैं, नाउन के एप्लीकेशंस पढ़ते हैं, प्रोनाउन के एप्लीकेशंस करते हैं, और एक और छोटी सी एप्लीकेशन होती है जो बनती है प्रेपोजिशन से, प्रेपोजिशन के एप्लीकेशन हम पढ़ते हैं। इन पांचों का इधर उधर करके वो टोटल यूज़ करता रहता है। ठीक है, इधर इधर करके यूज़ करता रहता है, बस वो सब्जेक्ट को कॉम्प्लेक्स करने की कोशिश करता है, जिससे आपको ये ना पता लग पाए कि सब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल है। क्योंकि जब आपको ये पता नहीं लगेगा होगा ना कि सब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल है, तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे वर्ब के लिए में कि वर्ब सिंगुलर हो या प्लूरल हो। और आप वर्ब लगा के तो पक्का हो गए। इंग्लिश लैंग्वेज की प्रॉब्लम ये है कि बच्चा पेपर छोड़ के नहीं आता, पेपर करके आता है। मैथमेटिक्स हुआ, रीजनिंग हुआ, जी के हुआ, तो बच्चा पेपर छोड़ के आता है क्योंकि उसको पता है उसे कितना आता है और उसे ये भी पता है उसे कितना नहीं आता, तो वो उतना ही टाइम करके आता है जितना वो करके गया है। english में यही नहीं पता आता कितना है, तो वो सारे क्वेश्चन करके आता है और फिफ्टी परसेंट के आसपास गलत हो जाते हैं या उससे ज़्यादा कह लो, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है ये चैप्टर नहीं है, ये बहुत सारे चैप्टरों का मिश्रण है। कभी हम नाउन के एप्लीकेशन पढ़ेंगे subject verb agreement में, कभी प्रोनाउन के एप्लीकेशन पढ़ेंगे, कभी प्रेपोजिशन के एप्लीकेशन पढ़ेंगे, कभी कंजंक्शन के, तो कभी डिटर्मिनर्स की। तो जो जो चीज़ें जैसे जैसे यूज़ होती जाएंगी वैसे वैसे मैं आपको एक्सप्लेन करता रहूँगा। ये प्रेपोजिशन की एप्लीकेशन आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि प्रेपोजिशन का यूज़ करके हम एक कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट बना लेते हैं, जिसमें प्रेपोजिशन के बाद जो होता है ऑब्जेक्ट होता है, तो इससे पहले वाला एक्चुअल सब्जेक्ट होता है। जिस भी बच्चे को इसके बारे में और डिटेल चाहिए वो लेक्चर नंबर फर्स्ट जरूर देखेगा, basic knowledge of English grammar. उसमें subject, complex subject, prepositional object, object complement, subject complement, object complement, ये सारी कहानियाँ दे रखी हैं और उन पर नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स भी दिए हुए हैं। और वो वो एग्जाम्पल्स है बच्चों जो आपकी बुक्स में subject verb agreement के नाम से आपको मिल जाएंगे। हालांकि है नहीं, वो बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है, वो वो वहाँ पर उन्होंने दे रखे हैं, क्योंकि बुक्स का मतलब होता है बस आपको किसी ना किसी तरीके से हेल्प करना, पर वो हेल्प कितने तरीके कितनी अच्छी हो रही है, कितने वे कितनी ज़्यादा सक्सेसफुल है, क्या सक्सेसफुल रेशो है, वो कहीं ना कहीं मार खा जाते हैं। इसलिए स्टैंडर्ड बुक्स ज़्यादा प्रेफर की जाती हैं और जो आपकी मार्केट में बुक्स मिलती है वो गड़बड़ कहीं ना कहीं कर जाती है। तो हमें इन सबको पढ़ना होगा, इन सब की एप्लीकेशन को पढ़ना होगा बीच बीच में, तब जाके हम subject verb agreement का एप्लीकेशन यूज़ कर पाएंगे। मैं स्टार्ट करूंगा आपका कंजंक्शन और डिटर्मिनर, इन दोनों के कंबाइंड नेचर से। जो नाउन है, नाउन के बिहाफ पे subject verb agreement बन जाएगा, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो से नंबर्स के बिहाफ पर बताया कि कब सिंगुलर होंगे नंबर्स, कब प्लूरल होंगे। प्रोनाउंस में रिलेटिव प्रोनाउंस पे एप्लीकेशन बनती है काफ़ी अच्छी खासी। जब आप कंप्लीट कोर्स लेंगे हमारा तो उसमें रिलेटिव प्रोनाउंस पूरा डिटेल में दे रखा होगा, उसमें बहुत शानदार एप्लीकेशन बनती है प्रोनाउंस की। अगर प्रोनाउन सब्जेक्ट है तो प्रोनाउन वर्ब एग्रीमेंट भी कहा जा सकता है, अगर नाउन सब्जेक्ट है तो नाउन वर्ब एग्रीमेंट भी कहा जा सकता है। आप जैसे मर्जी बोल सकते हो ना, सब्जेक्ट नाउन भी हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है, तो वो नॉन वर्ब एग्रीमेंट भी हो सकता है, प्रोनाउन वर्ब एग्रीमेंट भी हो सकता है, इसे आप subject verb agreement कहते हैं। तो बेसिकली मेनली हम जो डील करने वाले हैं ये कंजंक्शंस और डिटर्मिनर्स की मिक्स एप्लीकेशन को डील करने वाले हैं, ठीक है, उसे हम subject verb agreement कह देंगे। देखिएगा, इसको समझिएगा। Ram and Rajan is oblique are coming, ठीक है, Ram and Rajan is oblique are coming. तो ये सिंपल सेंटेंस में लिख दिया, राम और राजन आ रहे हैं। अब जो यहाँ पे सब्जेक्ट बना हुआ है वो सब्जेक्ट बना हुआ है एंड एप्लीकेशन को यूज करके, कंजंक्शन एंड को यूज करके दो अलग अलग नाउन यूज कर रहा है, एक राम है दूसरा राजन है। हमें साफ साफ दिख रहा है दो नाउन है तो हम क्या यूज कर लेंगे, आर। अब इसी एंड कंजंक्शन के साथ मैं डिटर्मिनर्स वगैरह का यूज करके इसे कॉम्प्लेक्स कर दूंगा। जैसे ही इसे कॉम्प्लेक्स कर दिया जाएगा बच्चा हो जाएगा कंफ्यूज, फिर वो आगे बढ़ने में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और वो परेशान हो जाता है। समझिएगा बच्चों, अच्छे से देखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है जो मैं बताने जा रहा हूँ और बहुत ही ज़्यादा फेमस है। जो चीज़ ज़्यादा फेमस होती है उसे ज़्यादा मिसअंडरस्टूड किया जाता है, गलत समझा जाता है, गलत तरीके से समझाया जाता है। तो वही एप्लीकेशन जो आपके सामने आने वाली है। अगर मैं एक्सप्रेशन लिखूँ ये The poet and dancer was oblique were present in the function, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल लिखता हूं मैं ये, the poet and the dancer was oblique were has oblique have performed so far. एक एग्जाम्पल ये लिखा हुआ है। अगर मैं पहले सेंटेंस से पूछता हूँ कि बच्चों बताओ वॉज आएगा या वर आएगा, तो आप मुझे पता है, आपको क्या पता है कि उसमें क्या आएगा, ठीक है, लेकिन वो कॉन्सेप्ट क्या है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गायब हो जाएगा, आपको पता नहीं होगा उसके बारे में। The poet and the dancer में क्या आएगा वो भी बच्चों को पता होता है, फटाफट से बोलता था हैव आएगा, पहले बोलता है वॉज आएगा, सिंगुलर प्लूरल बनेगा। अब वो बनेगा कैसे वो समझते हैं ये है क्या कॉन्सेप्ट। ये जो सब्जेक्ट है यहाँ पे the poet and dancer हुआ, उसके अकॉर्डिंग वो आएगा। यहाँ पे सब्जेक्ट होगा the poet and the dancer, उसके अकॉर्डिंग वो आएगा, ठीक है। अगर बच्चों मैं एक्सप्रेशन लिखता हूँ ये the poet and dancer, इससे आप क्या मतलब समझते हो कि वो कितने लोगों की बात कर रहा है, किसी एक व्यक्ति की बात कर रहा है या दो अलग अलग व्यक्ति की बात कर रहा है। अगर किसी एक व्यक्ति की बात कर रहा है तो इसका मतलब एक व्यक्ति में दो क्वालिटीज होंगी, वो पोएट भी होगा और वो डांसर भी होगा, ठीक है। और अगर दो व्यक्ति की बात कर रहा है तो एक व्यक्ति पोएट होगा, एक व्यक्ति डांसर होगा, ठीक। अब आप समझिए और सोचिए, जब आप लिखते हो the poet and dancer, क्या ये एक व्यक्ति ऐसा हो सकता है जिसमें ये दोनों क्वालिटी हो, जो पोएट भी हो आपका और जो डांसर भी हो आपका? हो सकता है, हो सकता है। क्या एक पोएट एक टीचर हो सकता है? हो सकता है। क्या एक डांसर एक म्यूजिशियन हो सकता है? हो सकता है। क्या एक म्यूजिशियन प्रोड्यूसर या डायरेक्टर या एक्टर हो सकता है या टीचर हो सकता है या फिर लीडर हो सकता है? हो सकता है, हो सकता है। तो ये जो एक्सप्रेशन है हमारे पास, ये एक्सप्रेशन हमें कंफ्यूज करता है ये बताने के लिए कि ये सब्जेक्ट जो है, ये पर्सन जो है एक है या एक से ज़्यादा है। अगर ये एक होगा तो मैं इसे सिंगुलर वर्ब में यूज़ कर दूंगा, और अगर ये अलग अलग दो हो गए तो मैं इसे प्लूरल वर्ब में कन्वर्ट कर दूंगा। पर मुझे ये समझ में नहीं आ पा रहा कि वो कितनों की बात कर रहा है, क्योंकि बुलाने वाला तो वो होगा जिसने पोएट और डांसर बुलाया होगा। अब यहाँ पे लगा हुआ आर्टिकल the, article the होता है डिटर्मिनर्स। डिटर्मिनर्स का यूज English लैंग्वेज में सिर्फ और सिर्फ नाउन के साथ किया जाता है, इसके अलावा उनको यूज नहीं किया जाता, क्योंकि डिटर्मिनर्स का मतलब होता है नाउन को डिटरमिन करना, उनके बारे में जानना। अब ये बात क्लियर है कि अगर मेरे पास एक डिटर्मिनर यूज किया हुआ है, आर्टिकल the use किया हुआ है सिर्फ एक बार, तो ये बात तो क्लियर है कि एक नाउन तो मेरे पास होगा होगा, और अलग अगर अलग दो डिटर्मिनर्स यूज किए हुए हैं तो बात क्लियर है कि दो अलग अलग नाउन्स होंगे, और अलग अलग अगर दो नाउन्स हैं तो दो पर्सन तो हो गए, और अगर दो पर्सन हैं तो वो प्लूरल बन जाएगा। तो मुझे डिटर्मिनर से ये बात तो क्लियर पता लग रही है कि एक व्यक्ति तो होगा होगा, अगर दो डिटर्मिनर्स है तो मिनिमम दो नाउन्स होंगे, अगर दो नाउन्स है तो वो प्लूरल बन जाएगा। अब मैं यहाँ पे एक्सप्रेशन लिख रहा हूँ the poet and dancer, तो यहाँ से बात क्लियर है कि व्यक्ति एक ही है और वो पोएट भी है और वो डांसर भी है, क्योंकि ऐसा हो सकता है। अगर दो पर्सन्स होते तो मिनिमम दो आर्टिकल्स का या डिटर्मिनर्स का वो यूज करता और एक्सप्रेशन ये बन जाता the poet and the dancer. जब उसने लिखा the poet and the dancer, तो यहाँ पे दो डिटर्मिनर्स हैं, तो दो डिटर्मिनर्स मुझे इतना तो बता रहे हैं कि आर्टिकल्स डिटर्मिनर का यूज सिर्फ और सिर्फ नाउन के साथ किया जाता है, तो नाउन वहाँ पे दो हैं, और अगर दो नाउन है तो वो प्लूरल बन जाएगा, तो यहाँ वो प्लूरल आ जाएगा। इन दो एक्सप्रेशन को समझने के लिए हमें नंबर ऑफ डिटर्मिनर्स को जानने की जरूरत नहीं है कि नंबर ऑफ डिटर्मिनर्स के ऊपर डिपेंड करता है या नहीं करता, वो थोड़ा अलग से यूज किया जाएगा। क्यों अलग से यूज किया जाएगा? जब ये जो एक्सप्रेशन है ना द पोएट एंड डांसर, ये एक्सप्रेशन बच्चों हमें कंफ्यूज करता है कि वो एक व्यक्ति है या क्या या दो व्यक्ति हैं, क्योंकि ये दोनों एक व्यक्ति भी हो सकते हैं, दोनों क्वालिटी व्यक्ति में हो सकती है, और ये दो अलग अलग व्यक्ति भी हो सकते हैं। अलग अलग तब होंगे जब अलग अलग डिटर्मिनर्स हैं। एक व्यक्ति हो सकता है और दो भी हो सकते हैं। तो मैं जानूंगा कैसे, पहचानूंगा कैसे, उसको यूज करूंगा मैं डिटर्मिनर्स की हेल्प के साथ। डिटर्मिनर्स की हेल्प के द्वारा हम उसे पता लगाएंगे कि वो सिंगुलर है या प्लूरल है, यानी कि एक है या दो है। तो जब पहला सेंटेंस लिखा हुआ द पोएट एंड डांसर, व्यक्ति एक होगा, एक डिटर्मिनर, तो वो आ जाएगा। अगर सेकंड सेंटेंस लिखे the poet and the dancer, तो दो डिटर्मिनर से मिनिमम दो पर्सन होंगे, तो वहां पे हैव आ जाएगा। बात यहाँ पर खत्म नहीं होती, ये बिल्कुल बेसिक कंसर्न है, बेसिक एप्लीकेशन है। इसको एडवांस टर्म्स में वो बताएगा तो कंफ्यूज हो जाएगा बच्चा कहीं ना कहीं पर। अगर एक्सप्रेशन लिखा जाता है ये the poet and the poets and dancers, तो इसका मतलब क्या बनेगा? और एक्सप्रेशन लिखा जाए the poets and the dancers, इसका मतलब क्या बनेगा? जब वो एक्सप्रेशन लिखता है the the poets and and dancers, तो बात क्लियर है कि एक से ज़्यादा लोग हैं, एक से ज़्यादा लोग हैं, इसलिए वो पोएट्स और डांसर्स लिख रहा है। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ पा रहा कि वो जितने भी ज़्यादा लोग हैं, मान लीजिए मेरे पास दस लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच लोग हैं मान लीजिए मेरे पास, क्या ये पांचों के पांचों पोएट्स भी हैं, डांसर्स भी हैं, या इन पांचों में से कुछ पोएट्स होंगे और कुछ डांसर्स होंगे? डिटर्मिनर्स एक लगा रखा है, दोनों क्वालिटी किसी एक व्यक्ति में हो सकती है, एक पोएट एक डांसर हो सकता है। तो इसका मतलब ये होगा all are poets and dancers. इसका मतलब ये होगा कि जितने भी लोग अवेलेबल होंगे वहां पर वो सारे के सारे पोएट्स भी हैं और डांसर्स भी हैं। लेकिन जब ये एक्सप्रेशन लिखा हुआ है the poets and the dancers, तो यहाँ पे दो अलग अलग डिटर्मिनर यूज किए हुए हैं, तो इसका मतलब ये होगा some are poets and some are dancers, ये इसका मतलब हो जाएगा। कुछ एक लोग पोएट्स होंगे, कुछ एक लोग डांसर्स होंगे। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे वो दो अलग अलग डिटर्मिनर्स का यूज कर रहा है। डिटर्मिनर्स की एप्लीकेशन यहाँ पे हेल्प करती है। क्यों हेल्प करती है, मैं इसकी हेल्प क्यों ले रहा हूँ बार बार? क्योंकि यहाँ पे एक्सप्रेशन हमारे पास ऐसा है जो मुझे कंफ्यूज कर रहा है सुनने वाले को कि ये दो व्यक्ति हैं या एक व्यक्ति है, क्योंकि एक पोएट एक डांसर हो सकता है।
ये एक व्यक्ति की बात कर सकता है, दो पर्सन की बात कर सकता है। दो होंगे तो प्लूरल वर्ब बनेगा, एक होगा तो सिंगुलर वर्ब होगा। वो कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। उस कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए आप डिटर्मिनर्स की हेल्प लेते हैं। एक डिटर्मिनर है तो एक ही व्यक्ति मानेंगे दो क्वालिटीज के साथ। एक से आठ डिटर्मिनर है, दो डिटर्मिनर है, दो अलग अलग पर्सन हो जाएंगे। तो जब यहाँ पे एक डिटर्मिनर था बच्चों, तो वहां पे पोएट्स और डांसर की बात कर रहा है, वर्ब तो बात क्लियर है, प्लूरल आने वाली है यहाँ पर। लेकिन इसका मतलब क्या बनेगा? इसका मतलब ये बनेगा जितने भी लोग हैं, पाँच, सात, दस, पंद्रह, बीस, सबके सब पोएट्स भी हैं और डांसर्स भी हैं, दोनों क्वालिटीज कैरी करते हैं। जब लिखेगा the poets and the dancer, तो इसका मतलब क्या होगा, जितने भी लोग हैं उनमें से कुछ लोग तो पोएट्स होंगे, कुछ लोग डांसर्स होंगे। तो डांसर और पोएट्स दोनों अलग अलग लोग होंगे, उनकी एक क्वालिटी नहीं होगी। अब इसकी फर्दर एप्लीकेशंस पे चलते हैं। ये थोड़ा एडवांस टर्म पे है स्टूडेंट्स, आपकी एक बुक्स वगैरह में ऐसे नहीं दिया जाता, रट्टाफिकेशन चलता है english में तो वो गड़बड़ हो जाता है। अब मैथमेटिक्स में भी रट्टा नहीं होता तो english में कहाँ से कर लेंगे हम लोग, तो वो थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। अगर एक्सप्रेशन लिखा जाए ये, the principal and peon have not come yet, ये ए पार्ट दे देते हैं, ये बी पार्ट दे देते हैं और ये सी पार्ट, और डी बन जाएगा आपका नो एरर। अगर सेंटेंस सही है तो वो नो एरर बन जाएगा। The principal and peon have not come yet. अब एंड के साथ दो नाउन कनेक्ट किए हुए हैं, एक पीएन और एक प्रिंसिपल बोला हुआ है, एक ही डिटरमिनर यूज किया हुआ है, इसका मतलब दोनों क्वालिटी एक पर्सन में होगी, ये नहीं पॉसिबल हो सकता। अब जब सेंटेंस में एंड लगा रखा है इसने, दो नाउन कनेक्ट कर रखे हैं, क्या एक प्रिंसिपल एक पीएन हो सकता है? नहीं हो सकता जी, ये पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। जैसे मैंने लिखा था यहाँ पे पोएट और डांसर, तो वहाँ पर ये पॉसिबल था कि व्यक्ति एक भी हो सकता है और वो दो अलग अलग पर्सन भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे साफ साफ क्लियर है कि एक प्रिंसिपल एक पीएन नहीं हो सकता। इस एक्सप्रेशन में सुनने वाले को कोई भी कंफ्यूजन नहीं हो सकती, ना ही पढ़ने वाले को कंफ्यूजन हो सकती है कि वो कितने व्यक्तियों की बात कर रहा है, वो बात दो व्यक्तियों की ही कर रहा है। अब आप यहाँ पे दो आर्टिकल्स यूज करो, प्रिंसिपल के सामने आर्टिकल लगा रखा है, पीएन के सामने नहीं लगा रखा, आप चाहे लगा लो चाहे हटा लो, पर्सन दो ही है, वो एक नहीं हो सकता, सेंटेंस बनेगा नो एरर, सेंटेंस सही है। आप हैव को हैज नहीं कर सकते, और अगर आपने हैव लगा रखा है तो ये भी उसका मतलब नहीं बनता कि आप आर्टिकल दा लगा दोगे पीएन के आगे, लगा दो आप आर्टिकल दा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेंटेंस सही है। लेकिन अगर आप हटा रहे हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? अगर आप इस यहाँ पे आर्टिकल हटा रहे हो इसका मतलब ये थोड़ी कि पीएन प्रिंसिपल बन जाएगा, या जो प्रिंसिपल है वो ही पीएन है, ये तो उसका मतलब नहीं बनता, ये तो पॉसिबल ही नहीं हो सकता। तो सेंटेंस में एक्सप्रेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि एंड के साथ हमें क्या एक्सप्रेशन दिया गया है। अगर ऐसा एक्सप्रेशन है जो कंफ्यूज कर रहा है कि दोनों क्वालिटी के व्यक्ति में हो सकती है, तो आर्टिकल्स की हेल्प लेंगे, यानी कि डिटर्मिनर्स की। अगर ऐसे एक्सप्रेशन है जो साफ साफ बता रहे हैं कि दो इंडिविजुअल लोगों की बात की गई है, तो वह प्लूरल बनेगी बनेगी। फिर आप आर्टिकल एक यूज़ कीजिए या दो यूज़ कीजिए। मैं एक एग्जाम्पल और देता हूँ। अगर लिखा जाए ये the prince and princess were also present in the royal function. Sentence में ए पार्ट दे दिया, ये बी पार्ट दे दिया और ये सी पार्ट दे दिया। अगर नो एरर लगेगा तो बनेगा answer D which is no error. तो सेंटेंस में लिखा हुआ है एंड के साथ कनेक्ट करके the Prince and princess. अब प्रिंस प्रिंसेस हो सकता है? नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। बात क्लियर है कि ये जो दो नाउन लिखे हुए हैं एंड के साथ कनेक्ट किए हुए, ये दो जो नाउन है कितने लोगों की बात कर रहे हैं? दो लोगों की बात कर रहे हैं सर, दो लोग तो पक्का है। और अगर दो लोग हैं तो यहाँ वर आएगा और वर आया तो यहाँ पे नो एरर बन जाएगा। बात क्लियर समझ में आ रही है? एप्लीकेशन क्या है? एप्लीकेशन ये नहीं है कि दो आर्टिकल है तो प्लूरल बन जाएगा, एक आर्टिकल है सिंगुलर बन जाएगा ना। एप्लीकेशन डिपेंड करती है एंड के साथ कनेक्ट किए गए नाउन के ऊपर। अगर नाउन ऐसे हैं दो जो एक ही व्यक्ति की क्वालिटी हो सकते हैं तो मैं आर्टिकल्स की हेल्प लेने वाला हूँ, यानी कि डिटर्मिनर्स की। वो माई भी हो सकता है, योर भी हो सकता है, आर्टिकल दा भी हो सकता है, डिटर्मिनर। और अगर ऐसा एक्सप्रेशन है जो साफ साफ दिखा रहा है दो ही लोग हैं तो बात तो क्लियर है, दो लोग हैं तो वो फिर प्लूरल आएगी, फिर आर्टिकल दा लगाना है तो भी ठीक है, नहीं लगाना तो भी ठीक है। मैं एक एग्जांपल देता हूँ, इसको समझिएगा। My father and my mother is oblique are I A S officers. एक एग्जांपल ये लिखते हैं, my father and mother is oblique are not at home. तो एग्जाम्पल्स आ गए, ठीक है। पहला एक्सप्रेशन है my father and my mother. हम सबको पता है माता और पिता ये एक ऐसा रिलेशन है जो दो लोग इंडिविजुअल अलग होंगे होंगे, है ना। अपनी बॉलीवुड मूवियों पे ना जाके अपनी भावनाओं को कंट्रोल करके हम कहें कि हम ये ना कहें कि मेरे पिता ही मेरी माता है, मेरे माता ही मेरे पिता है, वो थोड़ा बकवास वाली साइड में करते हैं हम, है ना। और ये देखें कि दो ही तो लोग होंगे ना, मदर और फादर दो होंगे, बात क्लियर है। अंकल और आंट दो होंगे, एक बात क्लियर है। ब्रदर और सिस्टर अलग अलग होंगे, बात क्लियर है। मदर और सिस्टर अलग अलग होंगे, फादर और ब्रदर अलग अलग होंगे, ठीक है। तो ये बात क्लियर है, जब एंड के साथ दो ऐसे रिलेशन दे रहा है जो अंडरस्टूड है, दो ही लोग हैं, तो अब आप इसमें दोनों में माई लगाओ, यानी कि डिटर्मिनर, ठीक है, या दोनों में से किसी एक में लगाओ डिटर्मिनर माई, बात तो एक ही है, पर्सन दो ही रहेंगे, एक तो नहीं हो सकता। यहाँ पे भी दो लोग थे, मेरे माता पिता are I A S officer, यहाँ पे भी दो लोग हैं, मेरे माता पिता are not at home. अब आप ये तो नहीं कह सकता अरे यहाँ तो माई नहीं लगाया, अरे यहाँ तो आर्टिकल नहीं लगाया, नहीं लगाया तो चलो एक ही व्यक्ति है लगाओ इस, ऐसा नहीं होता मेरे भाई। आपने रट्टा मारा हुआ है, आपको रटवा रखा है, तो गलती सिखाने और सीखने वाले की है या फिर आपको सोर्स के इसमें गलत इन्फॉर्मेशन है। आपको सेंटेंस का एक्सप्रेशन देखना पड़ेगा कि क्या रिलेशन दे रखा है, क्या एक्सप्रेशन है। कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है तो डिटर्मिनर का हेल्प ले लो, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं कर रहा तो डिटर्मिनर की हेल्प नहीं ली जाएगी। मैं यहाँ पे एक और एग्जाम्पल देता हूँ इसी के रिगार्ड में। अगर ये एक्सप्रेशन इस तरह से लिखा जाए, My brother and friend has oblique have come to to receive me. और एक सेंटेंस एक्सप्रेशन लिखा जाए ये, my brother and friend and my friend is oblique are waiting for me। ठीक, अब पहले एक्सप्रेशन लिखा हुआ है यहाँ पे my brother and friend, क्या ये दो व्यक्ति एक ही हो सकते हैं? शाबाश, हो सकते हैं। एक ब्रदर एक भाई हो सकता है, एक सिस्टर एक भाई फ्रेंड हो सकते हैं, एक फादर एक फ्रेंड हो सकते हैं, एक मदर एक फ्रेंड हो सकते हैं। तो my brother and friend लिखा हुआ है, my sister and friend लिखा हुआ है, my mother and friend लिखा हुआ है, जो भी लिख लीजिए वो एक्सप्रेशन में दिखा रहा है कि ये दो व्यक्ति हो सकते, एक व्यक्ति भी हो सकता है और ये दो अलग अलग व्यक्ति भी हो सकते हैं। तो मुझे कंफ्यूजन है कितने व्यक्ति है। अब मैं किसकी हेल्प लूंगा जल्दी से बता दो मुझे। शाबाश, डिटर्मिनर्स की हेल्प लूंगा, चाहे वो आर्टिकल्स है या पॉजेसिव केस है। यहाँ पे कितने पॉजेसिव केस यूज किया हुआ है? एक। मेरा भाई जो मेरा मित्र है, इसका ये मतलब होगा मेरा भाई जो मेरा क्या है, मित्र है, आया है मुझे लेने, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? हैज। और नीचे वाले सेंटेंस में लिखा देखा जाए तो कितने डिटर्मिनर्स का यूज किया गया है? दो। एक मेरा भाई है, एक मेरा मित्र है जो मेरे लिए क्या कर रहा है, वेट कर रहा है। अब क्या आ जाएगा? आर आ जाएगा। बात क्लियर हुई? ये एप्लीकेशन समझ में आई आपको? तो एप्लीकेशन थोड़ी अलग है। एप्लीकेशन जो है ना वो डिटर्मिनर्स के ऊपर डिपेंड ना करके एक ऐसे एक्सप्रेशन के ऊपर डिपेंड कर रही है जो कि एक वेल नोन एक्सप्रेशन को दिखाता है, जो कंफ्यूज करता है एक्चुअली में। अगर कंफ्यूज कर रहा है तो डिटर्मिनर्स की हेल्प लो, दो लोग हैं या एक लोग है। और जो क्लियरली दिखा रहा है दो ही लोग हैं, फिर दो डिटर्मिनर्स लगा लो, दोनों में आर्टिकल लगा लो, दोनों में पॉजिटिव केस लगा लो या एक लगा लो, बात एक ही है, व्यक्ति प्लूरल होगा, सिंगुलर नहीं हो सकता, उस हिसाब से वह आ जाएगी। नेक्स्ट लेक्चर में इसके मैं आगे प्रोसीड करूंगा इसकी एप्लीकेशन के साथ, फिर मैं एडजेक्टिव की एप्लीकेशन से लेके आऊंगा जो थोड़ा अलग होगा, आपको बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, हमारे साथ साथ बने रहे रहिए और मेहनत करते रहिए। Thank you so much, जय सिया राम।